नमस्कार दोस्तों, एक औरत अपने घर की खिड़की से पार सामने छत पर एक औरत को कपड़े सुखाते हुए देखती है और अपने पति से नाक ऐसे करते हुए कहती है कि देखो, इस औरत ने कितने गंदे कपड़े धोए हैं, इसे कपड़े धोने भी नहीं आते। दो तीन दिन बाद वही औरत खिड़की में से फिर उस औरत को देखती है और फिर उसी ढंग से अपने पति से कहती है कि देखो, इस औरत को कपड़े धोने नहीं आते, आज भी कितने गंदे कपड़े धोए हैं। पति चुप रहा। कुछ समय बाद उस औरत ने खिड़की से फिर उसी औरत को कपड़े सुखाते हुए छत पर देखा और फिर अपने पति से कहने लगी कि देखो, इतने दिन हो गए हैं और इस औरत को अभी तक भी कपड़े धोने नहीं आए हैं। पति ने एक दम कपड़ा निकाला और खिड़की का शीशा साफ किया। खिड़की पर बहुत ही बड़ी धूल जमी हुई थी। तब वो औरत ये कहकर ही बहुत शर्मिंदा हुई। दोस्तों, ये छोटी सी कहानी है, लेकिन सार बहुत बड़ा है। हम जिंदगी में दूसरों की कमियां निकालने में ही अपनी ज़िंदगी निकाल देते हैं और बहुत जल्दी दूसरों को जज कर लेते हैं। हो सकता है हमारी नज़रें साफ हों, लेकिन हमारा नज़रिया साफ करने की ज़रूरत हो। दोस्तों, हमेशा खुश रहें, मस्त रहें और व्यस्त रहें। आपका हर पल शुभ हो।